सीजी गुरुकुल के इस व्याख्यानम आला में अब सारे लोगों का स्वागत है मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र सेंटर श्रिफिन्स कॉलेज के समस्क्रत विभाग में एसोसीएक प्रोफेसर हूँ मित्रो मैं एक बार फिर से आपके सामने समस्क्रत भाषा विज्ञान को ले करके उपस्थित हूँ और इसके विभिन्न पक्षों को विभिन्न तत्वों को हम जानने का प्रयास करेंगे मित्रो इससे पूर्व हम चर्चा में ला रहे थे जिसमें की भाषा का वर्गी करण किया था और तदनुसार आकरिती मूलक वर्गी करण और हमने पारिवारिक वर्गी करण को आपके सामने प्रपोज किया था आकरिती मूलक वर्गी करण के संबंध में उसके भी भेदों पर भेद की चर्चा की आकरिती क्या होती है रूप रचना क्या होती है रूप समरचना क्या होती है और क्यों रूप समरचनाओं के आधार पर किसी भाषा का एक फोल्डरिंग जो होती है वो आकरिती मुलक के अंतरगत क्यों होती है इसको जाना आज हम उसी आकरिती मुलक के जो भेदों पर भेद हैं हम उनको आगे पढ़ेंगे आगे जानेंगे तदनसार आक्रित मुलक के दो भेदे हैं अयोगात्मक और योगात्मक अगर अयोगात्मक को समझने की कोशिश करें तो इसको इस प्रकार समझा जा सकता है कि वह भाशा वर्ग जिसकी भाशा में अर्थ तत्व के साथ रूप तत्व का योग नहीं होता हमने पीछे अर्थ तत्व और रूप तत्व के उपर में विमर्श किया था और रूप तत्व के लिए एक शब्द विशेश प्रयोग लाया था जिसे संबंध तत्व काह था अयोगात्मक जो वरगी करण है यस पश्ठ रूप से किसी भी प्रकार के ज्वाइनिंग का निशेध करता है निशेध नहीं करता बलकि ऐसी भाशा को अईडिन्टीफाई करता है जिनकी विशेशता में हम किसी भी प्रकार का योग नहीं देखते in that term उसको हम कह सकते हैं कि वो monosyllabic होता है maybe आप उसको ये कह सकते हैं कि वो उसकी जो सीमा है उसमें flexibility नहीं होती है लेकिन ठीक उसकी दूसरी ओर योगात्मक भाषा जब हमने योगात्मक की चर्चा की थी तो हमने एक यह भी कहने के कोशिश की थी कि प्राया जो जितने भी Indo-European language है जो North Indian जो भारती यह भाषा है उसको हमने कहा था कि योगात्मक है और किसी भी भाषा को योगात्मक कब कहा जाएगा कि जब भाषा वर्ग जिसकी भाषा में यानि वह भाषा वर्ग वह भाषा समूह जिसकी भाषा में अर्थतत्व के साथ रूपतत्व का योग होता है अर्थात अर्थतत्व और संबंधतत्व दोनों मिल करके ही उस अभाशा को उस शब्द को पूर्ण बनाएगा तो मैं तो यह अयोगात्मक और योगात्मक का विशलेशन है Otherwise, these words are in itself जो है अपने को distinguish करता है, अपने को परिभाशित करता है define करता है वो यह कि आओयोगात्मक यानि योगात्मक अताका जहां पर निशेद हो आओयोगात्मक हुआ और योगात्मक तो पश्ट है ही अगे इसको देखें कि अगर हम आयोगात्मक को समझने की कोशिश करें इंग्लिश टर्म जिसके लिए हमने कहा कि इसो आइसोलेटिंग कहते हैं इसको एकाक्षरिक कहते हैं इसे धातु प्रधान भी कहते हैं इसे निरवयव भी कहते हैं और इसे इंग्लिश में एक दूसरा टर्म है जिसे इनौर्गेनिक भी कहते हैं और इसे व्यास प्रधान भी कहते हैं तो इस प्रकार से इस अयोग आत्मक के लिए कई सारे शब्द ہے जो अभी व्यक्ति में हम भाशा विज्ञान में पाते हैं यह जो अयोग आत्मक है अब अयोग आत्मक है तो फिर हमें वाक्या वबोध कैसे होगा हम एक दूसरे से संप्रेशन के से करेंगे क्योंकि भाषा में अगर प्रिपोजीशन ना हो भाषा में विभक्ति ना हो भाषा में कारक प्रत्याई ना हो तो हम लोग जिसमें ट्रेंड हैं उसे दृष्टी से तो फिर हमें भाषा का बोध ही नहीं होगा आप एक स्वयम सोचिए कि अगर आपको किसी को यह कहना हो कि वह आम खाता है तो आप कैसे इसको बिना तो फिर भी एक बात समझ में आ रही है कि वह घर पर जाकर के पुस्त या घर में से या घर से निकल कर रास्ते में जा रहा था अब अगर इसमें में शब्द ना लगाएं अगर उसमें आप पर ना लगाएं तो हमारे लिए बोध कर पाना मुश्किल है लेकिन फिर भी जो अयोगात्मक भाशाएं हैं वह संप्रेशन करता है संप्रेशन में सक्षम है कैसे तो भाशाब ज्यानिकों ने उनके लिए तीन आधार का निर्मान किया और वो तीनों उदाहरन किया है जैसे देखिए संस्क्रित बाहरशा में फ्लक्सिबिलीटी है इसमें स्थानत प्रधान नहीं होता जैसे उदाहरन के लिए कई बार हमने चर्चा की कि हमें अगर यह कहना हो कि रामह ग्रिहम गच्छती या बालकह पुस्तकम पठती या फ्लम सा फ्लम स्थान प्रधान नहीं है कौम से इसलिए लेकिन कुछ बहाशा में क्या है कि अगर स्थान को एक ही शब्द है लेकिन अगर उसको आप दूसरे स्थान पे बदल देंगे तो वो शब्द के अर्थ में अंतर आ जाएगा हम उसको भी आगे उदाहरण में स्पष्ट करेंगे लेकिन समस्क्रित के उदाहरण से मैं बताओं पहले कि अगर हमने रामा पुस्तकम पठती कहा रामा का अपना निश्चित अर्थ है पुस्तकम का अपना निश्चित अर्थ है पठती का अपना निश्चित अर्थ है इस अवाक्य में लेकिन अगर इसी पुस्तकम शब्द को आप रामा से पहले प्रयोग कर देंगे तो जो सुर्प्रधान को भी समझः हम इससे स्ट्रेस कहते हैं आपने सम्सक्रित में सुना होगा अब उसको हम सुर्प्रधान कहते हैं अगर हमें कहना है कि मैं घर जाता हूं तो इसका मतलब यह वा कि और सारे लोग जो यहां बैठे हैं वो तो बैठे रहो लेकिन मैं तुम लोगों को छोड़के घर जा रहा हूँ अहम ग्रिहम गच्छामी दूसरे इसी को स्ट्रेस डालिए अहम ग्रिहम गच्छामी मतलब भाई कहां जा रहे हैं मैं कोई सिनिमा देखने नहीं जा रहा या मैं कहीं पार्क में टहलने नहीं जा रहा या मैं अपने फ्रेंड से नहीं मिलने जा रहा अहम ग्रिहम गच्छामी मैं घर जा रहे हैं यहीं मैं घर ही जा रहा हूं उस सुर से उस स्ट्रेस से उस स्टोन से हम उस अर्थ को पकर ले रहे हैं इसी को अगर आप ये कहें कि हम ग्रिहम गच्छामी कि मैं भाई मैं अब नहीं रुकूंगा मेरे पास टाइम नहीं है मैं घर जा रहा हूँ भाई तुम बाद में आना देखे एक ही वाक्य है उस वाक्य के विविध शब्दों पर विविध प्रकार के स्ट्रेस देने के कारण हमने तीन डिफरेंट अर्थ ले लिए तो संस्क्रित में भी है ये सुरुख हम देखते हैं लेकिन जो योगात्मक वहाशा है जो ऐसे में शब्द एक ही है लेकिन उसी शब्द के अर्थ को हम स्ट्रेस से बदलते हैं और योगात्मक वह यहाँ पर तो शब्द भी हम बदल लेंगे कहीं से किसी को कहीं कहीं डाल देंगे लेकिन अगर सह ग्रिहम कह दिया तो वह घर को होगा अर्थ लेकिन ग्रिहम सह कहेंगे तो घर शब्द ही ग्रिह का नहीं रहेगा ग्रिह का अर्थ ही कोई और बन जाएगा अपने उस सूर के कारण अपने उस स्ट्रेस के कारण और एक तीसरा है निपात हलांकि हमने निपात को यहां पे इंट्रोड्यूस नहीं किया है यह सोच करके कि निपात तक पहुंचते पहुंचते वो शायद व्याख्यान खत्म हो जा इसलिए निपात हम दूसरे दिन इंट्रोड्यूस करते हैं लेकिन इंट्रोड्यूस यहां पे मैं निपात को जरूर कर दूँ निपात संस्क्रित का टर्म है हम आप सभी जानते हैं और जैसे हा है खलू है वई है ऐसे जो शब्द हम प्रयोग करते हैं भार्षा संदर्य के लिए या किसी विशिस्ट अर्थ के लिए या वात्य को इंफैटिक बनाने के लिए तो हम नि कार की विशेष्टा हमने अयोगात्मक की यहां पे प्रस्तुत की है आपके लिए कि पदों में व्याकरनिक कोटी का अभाव होता है व्याकरनिक कोटी का अभाव होना अर्था व्याकरन के नियमों के अंतरगत हम उन शब्दों का विश्लेशन नहीं करते हमारी आपकी और वाग में व्याकरन आजाता है अच्छा ये है यी बोट कालियर भविश्यक कालियर वर्थमांकाल यह जो है अच्शा चाहिए कि अर्थ में ये इंपेरिटीव है ये इंट्रोगेटीव है छूड्ते ही हमें उसकी प्रकृती समझ में आ जाती है लेकिन वहाँ पर क्या ह यानि पद का जहां जो स्थान होगा जिस जगह उस पद को आप पुट करेंगे उसके आधार पर उसके अर्थ और व्याकरण का बोधो होगा व्याकरण के आधार पर उस पद का अर्थ नहीं होगा इसलिए हमने शुरू में कहा कि व्याकरण कोटी का भाव होता है तीसरा स्थान के अतरिक्त पद विशेश का सूर्वी उसके अर्थका नियामक होता है जो कांट्रोलर अपने ग्रिप में रखेगा वो सूर्य ही जिसके अभी चर्चा की सूर प्रद्धान के व्याक्या के क्रम में सूर्प्रद्धान को आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए कि स्थान तो पहले है ही उसके बाद सुरु भी है और चौथा है निपातों का भी पदों के अर्थ निर्धारन में विशेश योगो होता है जिस निपात कहते हैं सामारी में इसे हम अव्यायभी कहते हैं तो निपातों का भी पदों के अर्थ निर्धारन में विशेश योगो होता है और मित्रों आप लोग सभी जानते हैं कि यास्क ने अपने बलकि जो हमारे प्राचीन भाषा विज्ञान है उसमें आपको स्पष्ट दिया गया है कि चार प्रकार के जो तत्व होते हैं वो नियामक होते हैं किसी भी भाषा के और उसमें एक नियामक भी है यास्क ने अपने निरुक्त में इसका जो निगंटु में शास्त्र में सविस्तर और सोदाहरन विशलेशन प्रस्तुत किया है अस्तु अब इस जगापे आते हैं कि हमने चर्चा की कि ये विशेस्ता है इस इस प्रकार से हम अयोगात्मक को पहचानेंगे अयोगात्मक को जानेंगे स्थान सुर और निपात के आधर पर एक आक्षरी को होगा निरवयव होगा धातो प्रधानों होगा व्यास प्रधानों होगा और इंग्लिश इन और गैनि बहाशा जो है ये औयोगात्मक है तिबती बर्मी बर्मा की बहाशा स्यामी और सुडानी ये चार बहाशाएं है उदाहरन के लिए लाया है और भी बहाशाएं हो सकती है इसका ये कतरी अर्थ नहीं कि ये चार ही हैं बलकि अन्य चार बहाशा और भी कई बहाशाएं हो सकती है लेकिन चुकिए हम लोग इस भाषा को नाम से जानते हैं इसलिए हमने रखा लेकिन उदारन हमने चीनी भाषा से लिया जो चाइनीज लेंगवेज है उससे है आप देखिये कहते है वो कांगनी एक वाक्या है चाइनीज में ख्रमा करेंगे मैं चाइनीज का ग्याता नहीं और इसलिए उस आधार पर इस भार्षा का उचारण करपाना नहीं है मैं तो अपने हिंदी और सम्स्कित की तरह उचारण करूंगा कि वो कांग नी एक वाक्य है, जिसका अर्थ हुआ, मैं तुझे देखता हूँ, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन दूसरी और इसी को देखे, प्लेस्मेंट चेंज हो रहा है, जो लास्ट का नी है, वो इधर आ गया, और वही वो जो है, वो लास्ट में आ गया है, और वाक्य बन गया, नी क वो, तुम मुझे देखते हो, परिवर्थित हो गया, ठीक है, यानि देखे, जहां जहां जैसे जैसे है, तो इस तरह से स्थान परिवर्थन के कारण अर्थ भेद हो रहा है, अब हम स्थान का उदारन ले रहे हैं, इसी प्रकार दूसरा वाक्य देखिए, ता लेन, ता और लेन, यह दो शब्द का एक वाक्य है, इसका अर्थ है, बड़ा आदमी है, अब इसको पलट दीजिए, लेन, ता, देखे, यही चीज़ समस्कृत में मैं बता रहा था, कि ता लेन, अगर समस्कृत में प्रियोग करेंगे, तो जो अर्थ ता लेन देगा, वही अर्थ लेन ता भी देगा, लेकिन नहीं, चैनीज में ता लेन का रथ हो रहा है, बड़ा आदमी है, लेकिन लेन ता का रथ हो रहा है, आदमी बड़ा है, अर्थ बदल गया, समस्कृत में ग्रिहम गच्छती, या विशिष्टः पुरुषः, अगर हम करेंगे समस्कृत में इसको ल आदमी है, और पुरुषः महां, तो भी अर्थ होगा, कि आदमी बड़ा है, पुरुषः विशिष्टः, आदमी बड़ा है, तो यहीं अंतर है, चुकि हमने पहले इंटर्यूस कर दिया कि समस्कृत योगात्मक है, इसलिए वहां से इसे समझ पाना आसान है कि अब जाहरन लीजिए, नाओ जेन, भला आदमी, और पलट दीजिए वाक्य को, जेन नाओ आदमी की भलाई, पूरी प्रकृती ही वाक्य की बदल गई, पूरा परिवर्तन हो जाता है, तो यहां पर यहां क्या है, यह स्थान प्रधान को अभी समझ रहें, यह स्थानों में बहे दो उत्पन होता है लेकिन सूर की आप देखे सूर प्रधानता की क्या वीशेस्ता है सूर चार प्रकार के होते हैं हम जब बोलते हैं अपने किसी वाक्य को किसी से बात कर रहे होते हैं तो हम अपने बात का जो modulation जो है वो जो change करते हैं वो चार तरह से होते हैं जैसा भी मैंने शुरू में समझाया था एक तो सामान यह है कि हम गर्षा में फिर होता है नीचे से उपर की और हम ले जाते हैं और खास करके जो आप संगीत जगत में देखते होंगे कि जब कोई बाती होते हैं नीचे से उपर की और ले जाते हैं जिसे आरोह कहते हैं नीचे आप blue plate में देख रहे होंगे लिखा हुआ है और एक होता है उचाई से नीचे की ओर उपर से high pitch से बोलना शुरू करते हैं बोलते बोलते नीचे आके रुख जाते हैं और चौथे प्रकार का है उचे सुर में सदेव बोलना हमेशा उचे सुर में ही तो इस सार प्रकार के ये सुर्य होते हैं अब ये सुर्य प्रधानता जो सुरों की प्रधानता क्या है इसको भी हम देखें जो समस्कित के माध्यम से हमने अभी बात की आरूह अवरूह इसी को हम उदात और अनुदात की बात करते हैं और देखे महां बडलक्षन भी है उच्चेर उदाथे नीचर उदाथे हूगा उदाथे उदाथे होगा और इसी तरह से जो नीचे होगा वो उदाथे होगा तो यह तो सूर की सामाने वीशेश अता हुई सूर को सामाने रूप में समझा लेकिन Chines Bhashtach Woman मैं देखें क्या होता है एक ही है वो बोलेगा बाव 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 चार बार बाव बाव बोलेगा एक अलग ही वाक्य का निर्मान होगा यानि बाव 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 कहने से एक अर्थ नहीं बन रहा है इन बाव बाव में अलग अलग सुर डालेगा और एक वो भिन अर्थ बनेगा ख्रमा करेंगे वो सुर डालने मुझे नहीं आता मैंने पहले ही कहा कि मुझे चाइनीज भार्षा नहीं आती लेकिन जो हमारे सामने सामाने रूप से उदाहरण में प्रस्तुत किये जाते हैं ये उदाहरण है हम आप कितने भी बार पुनह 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 बोलेंगे उसका एक ही अर्थ होगा कि फिर से फिर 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 लेकिन ये पुनाह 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 पुनाः पुनाह अगर Chinese भहाशा में हो और पुनाह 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 इसे अगर आप सूर बना करके बोलेंगे तो मेबी चारों शब्द के अलग-अलग अर्थ निकल करके कोई एक भिन अभिव्यक्ति ही हो जाए येन शब्द है चैनीज भाषा में इनके चार अर्थ हैं येन का एक अर्थ है हंक्स धुआ नमक आख अब ये है देखे ये चार अर्थ पर कंसेंट्रेट कीजिए लेकिन इनहीं को जब हम प्रयोग में लाते हैं तो इस येन शब्द के ऊपर हम इस प्रकार से स्ट्रेस देते हैं इस प्रकार से stress देंगे कि अलग-अलग संदर्व में अलग-अलग अर्थ निकलेगा इसी stress की बात हमने संस्कृत के साथ बताने की शुरू की थे लेकिन संस्कृत में क्या होता है कि शब्द अपने अर्थ का परित्याग नहीं करता बलकि हम अपने माध्यम से अपने भावा भी व्यक्ति को परिवर्तित कर रहे हैं अगर अहम ग्रिहम गच्छामी हम कहते हैं तो अहम का अर्थ तुम नहीं होगा या ग्रिहम का अर्थ कोई सिनेमा नहीं होगा और गच्छती का अर्थ पढ़ना नहीं होगा शब्द अपने अर्थ को अक्षुन न बनाए रखता है लेकिन हम अपने उस सूर के stress देने के कारण ups and downs दिखाने के कारण हम distinct करते हैं कुछ-कुछ अभिव्यक्ति को कि अगर हमने अहम को stress डाला तो औरों को भी कोई न कोई उससे instruction मिल रहा है इसलिए हमने कहा कि भावा भी व्यक्ति में परिवर्तन लेकिन चाइनीज भाषा या जो योगात्मक भाषा होती है सरीक्षमा करेंगे जो अयोगात्मक भाषा होती है वो अयोगात्मक भाषा अपने अर्थ में भी परिवर्तन ला रही है और उसका एक विशिस्ट उदाहरन है चाइनीज जिस चाइनीज भाषा को हम आपके सामने ले करके यहाँ पे उदाहरन में समझाने की हमने कोशिश की अब एकॉर्डिंगली अगर आप क्लासिफिकेशन करे कि चाइनीज तिबती सुडानी उन उन भाषाओं की क्या है तो देखे इसके लिए भी हमने आपके सामने यहाँ प्रस्तुत किया है कि जो चीन देश की भाषा है वो स्थान और सूरप रधान है स्थान का भी महत्व है जैसा हमने उदाहरन में देखा मैं फिर से अभी बैक जाओंगा और उसको और स्पष्ट करूँगा और सूर का भी महत्व है स्थान और यानि अगर स्थान बदलेगा जैसे अभी हमने तालेन में किया था लेंता किया था तो उस जैसा हमने तालेन बोला वैसा लेंता नहीं बोला जाएगा उसमें सूर्वी बदलेंगे और तब ही जाकर के सामने वाले को उस अर्थ का बोध होगा और जिनको इस भाषा में गती नहीं है वहाँ पर वही वो अब फिर उस भाषा का वह अर्थ का अनर्थ समझ लेता है या अर्थ अर्था बोध ही नहीं होगा या वही एक बोध करेगा वही एक अर्थ करेगा करेगा जो अर्थ वो केवल एक जानता है सुडानी में स्थान का महत्व है अर्थात स्थान बदल कर अर्थ भी बदल जाता है स्थान परिवर्तन होने के कारण अर्थ परिवर्तन हो जाता है मित्रों हम आप सभी जानते हैं कि भारोपिय भाषा में सामान्य रूप से स्थान परिवर्तन से अर्थ परिवर्तन की संभावना कम रहती है क्यों? क्योंकि ये सारी के सारी जो भाषाएं हैं वो सम्स्कृत के द्वारा गवर्ण्ड है सम्स्कृत के द्वारा वो controlled है और सम्स्कृत जो है वो स्वतंत्रता देती है यह भाशा कि आप शब्दों का प्रयोग कहीं भी कर सकते हैं और यही कारण है कि कितने भी बड़े से बड़े पद्या आप प्रयोग देखे जो सम्स्कृत में जो पद्या लिखे जाते हैं वो लिखे ही इसलिए जाते इतने सुंदर ढंक से लिखे जाते या हमारे यहां की जो शब्दे जो प्रयोग में आते हैं कि उसे शब्दों को कहीं प्रयोग कर दें अर्थ आपको वही चलेगा और यही कारण है कि चार चरनों वाले पद्य, 21 वरणों वाला चंध आप पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको क्रियापद जरूरी नहीं है कि क्रियापद आपको कहीं मिल जाए चोथी पंक्ति में जाकर के तीसरी पंक्ति में दूसरी पंक्ति में कहीं क्रिया घुसी रहेगी कर्तिरिपद कहीं और रहेगा आप देखी आप कंसेंट्रेट कीजिए मेगदूतम का एक श्लोक है आपको आशा ही लगेगा कि तीसरी पंक्ति में कर्तिरी पद और क्रिया पद एक साथ जुड़ी वी है यक्षा चक्रे पूरा वाक्य पढ़ लिया लेकिन फिर भी यहाँ पर एक संयोग है कि यक्षा और चक्रे एक साथ हमें मिल गया कि यक्षा ने निर्मान किया यक्षा ने बनाया लेकिन आप कर्मपद को ढूढ़िए भाई क्या बनाया तो चौथी पंक्ति में आ करके वसातिम शब्द आ रहा है ऐसा नहीं है कि यक्षा वसातिम चक्रे यक्षा कहीं आ रहा है वसातिम कहीं आ रहा है चक्रे कहीं आ रहा है इसी तरह से कोई भी श्रोक ले लें संस्कृत का यह क्यों? क्योंकि वहाँ पर स्थान परिवर्तन से और्थ भेद नहीं हो रहा सुडानी में उनहीं चीजों के स्थान परिवर्तन से यह इज फिक्स्ट है कि अगर कॉल्म वन में अगर हमें क्रिया लखना है तो उस ज़ह पे क्रिया का क्या अर्थों होगा लेकिन जब column two में क्रिया को रखेंगे तो便 जरूरी नहीör पर वहOkay इसलिए सूडानी भारशा में इस्थान का महत्व है स्यामी भारशा जिसमें कि सूर का महत्व है और सूर के उपर तो बड़ी लंबी चोड़ी चर्चा हमने किये है लेकिन ऐसा नहीं है कि सूर को डिनायल है भारुपी अभाशा में वहाँ पर भी सूर से अर्थ बदलते हैं लेकिन अर्थ नहीं बदलते हैं सूर से भाव बदल रहे हैं अर्थ तो अर्थ ही होगा और बड़ा सुंदर उदाहर ने हमारे यहां आपका इंद्र शत्रू को ले करके जो वईदिका ख्यान चलता है कि वृत्रा सुर के मुझ से निकलना है इंद्र शत्रू इंद्र पर स्ट्रेस डालेगा तो कोई भिन अर्थ होगा और शत्रू पर डालने से भाव बदल जाएगा इंद्र पर स्ट्रेस डालने से भाव बदल जाएगा भावा भी व्यक्ति बदल रही है जो शब्द का अर्थ है वो अर्थ का परित्याग नहीं है यानि इंद्र का अर्थ कमल नहीं बन रहा है और शत्रों का अर्थ मित्र नहीं बन रहा इसी निपात की चर्चा हम अपने अगले व्याख्यान में करेंगे तो ये जो निपात है उसको भी जानेंगे किस प्रकार निपात जो है वो अर्थाव बोध में अपनी भूमी का निभाता है मित्रो ये आपने अभी अयोगात्मक जो आकरिती मूलक वर्गी करन का एक रूप अयोगात्मक को समझा है हम योगात्मक बाद में पढ़ेंगे आगे की चर्चा में लाएंगे और आगे में निपात के साथ-साथ योगात्मक को भी भाती जानने की कोशिश करेंगे आप लोगों ने बड़े ही मनो योग से सुना आपके मन में आवश्यक रूप से प्रश्णों हो रहे होंगे यदि प्रश्ण है तो उसे जरूर भेजे उसके समाधान के साथ हम आपके सामने उपस्तित होंगे आप लोगों ने ध्यान से सुना आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद